Chhattisgarh सहित पूरे देश में लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है और आज हम आपको Chhattisgarh की वो छह लोकसभा सीट बताने जा रहे हैं जिन पर भाजपा का कब्जा बना रहता है। हालाँकि इस बार कोशिशें कांग्रेस की तरफ़ से की जा रही हैं, लेकिन इसमें कामयाबी कितनी मिलेगी उसे ये देखने वाली बात होगी। सबसे पहले हम बात करते हैं राजधानी रायपुर की। राजधानी रायपुर लोकसभा सीट पर साल 2004 से 2019 तक बीजेपी का ही कब्जा रहा है। बात अगर साल 2004 की करें तो यहाँ पर बीजेपी से रमेश बैस और कांग्रेस के श्यामाचरण शुक्ल आमने सामने थे। इस चुनाव में बीजेपी के रमेश बैस को तीन लाख छिहत्तर हजार उनतीस वोट मिले और श्यामाचरण शुक्ल से उनकी जीत का मार्जिन एक लाख उनतीस हजार पाँच सौ उन्नीस वोट का रहा। बात अगर 2009 की करें तो बीजेपी के रमेश बैस और कांग्रेस के भूपेश बघेल आमने सामने थे। इस चुनाव में भूपेश बघेल ने रमेश बैस को अच्छी टक्कर दी, लेकिन भूपेश बघेल ये चुनाव सत्तावन हजार नौ सौ एक मतों के अंतर से हार गए। इसके बाद आया साल 2014। इस लोकसभा चुनाव में बीजेपी के रमेश बैस एक बार फिर मैदान में थे और कांग्रेस ने इस बार सत्यनारायण शर्मा को आजमाया। इस चुनाव में रमेश बैस को छह लाख चौवन हजार नौ सौ बाईस वोट मिले और उन्होंने सत्यनारायण शर्मा को एक लाख इकहत्तर हजार छह सौ छियालीस मतों से हराया। यही अंजाम रहा साल 2019 में। इस बार भाजपा ने अपना कैंडिडेट बदलते हुए सुनील कुमार सोनी को मैदान में उतारा और उन्होंने कांग्रेस के प्रमोद दुबे को तीन लाख अड़तालीस हजार दो सौ अड़तीस मतों के अंतर से हराया। इस तरह रायपुर की लोकसभा सीट भाजपा के ही खाते में जाती है और इस बार यहाँ पर बृजमोहन अग्रवाल मैदान में है और दूसरी तरफ़ कांग्रेस के विकास उपाध्याय हैं और इस बार भी पलड़ा भाजपा का ही भारी नजर आ रहा है। दूसरे नंबर पर बिलासपुर की बात करते हैं। राज्य गठन के बाद बिलासपुर लोकसभा सीट 2004 से 19 तक बीजेपी के ही पास रही है। 2004 में बीजेपी के पुन्नूलाल मोहले यहाँ से सांसद बने। उन्होंने बसंत पहरे को इक्यासी हजार पाँच सौ तिरपन मतों से हराया। 2009 में यहाँ पर दिलीप सिंह जूदेव मैदान में उतरे। उन्होंने उस वक्त कांग्रेस की रेणु जोगी को बीस हजार एक सौ उनचालीस मतों से हराया। 2014 में यहाँ पर लखनलाल साहू मैदान में थे और कांग्रेस की ओर से इस बार करुणा शुक्ला जो कि भाजपा में थी, वो इस बार कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ी और चुनाव हार गई। करुणा शुक्ला बिलासपुर से एक लाख चौबीस हजार तीन सौ उनसठ मतों से हारी। यही हाल 2019 का रहा। इस बार बिलासपुर की लोकसभा सीट से अरुण साव मैदान में रहे। उन्होंने कांग्रेस के अटल श्रीवास्तव को एक लाख इकतीस हजार सात सौ तिरसठ मतों से हराया। तीसरे नंबर पर अगर बात करें तो ये है जांजगीर लोकसभा सीट और जांजगीर में भी साल 2004 से लेकर 2019 तक भाजपा का ही कब्जा रहा है। 2004 में इस लोकसभा सीट से भाजपा की करुणा शुक्ला मैदान में थी। उन्होंने चरणदास महंत को ग्यारह हजार तीन सौ।
मतों से हराया। 2009 में भी एक बार फिर ये सीट बीजेपी के ही खाते में आई। यहाँ से कमला देवी पटले ने शिव कुमार डहरिया को सतासी हज़ार दो सौ ग्यारह मतों से हराया। अब बात साल 2014 की करें तो इस बार भी मुकाबला कमला पटेल और कांग्रेस के प्रेमचंद जायसी के बीच था। इस चुनाव में भाजपा की कमला पटले ने तीन लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ अठहत्तर मतों के अंतर से कांग्रेस के प्रेमचंद जायसी को हरा दिया। 2019 में भाजपा ने अपना कैंडिडेट बदला और गुहाराम अजगले को यहाँ पर कांग्रेस के रवि परसराम के खिलाफ मैदान में उतारा और गुहाराम अजगले ने ये मुकाबला तिरासी हज़ार दो सौ पचपन मतों से जीता। वहीं चौथे नंबर पर बात करें कांकेर लोकसभा सीट की तो ये सीट भी 2004 से 2019 तक भाजपा के पास ही रही है। इस सीट पर बीजेपी के सोहन पोटाई ने 2004 में कांग्रेस के गंगा पोटाई को तिहत्तर हज़ार छह सौ छब्बीस वोटों से हराया था। वहीं साल 2009 में बीजेपी ने फिर सोहन पोटाई को टिकट दिया और कांग्रेस की ओर से फूलो देवी नेताम यहाँ से चुनावी मैदान में थी। इस बार भी कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा और सोहन पोटाई ने यह मुकाबला एक लाख बानवे हज़ार दो सौ अट्ठासी मतों से जीता। साल 2014 में बीजेपी ने यहाँ से विक्रम देव उसेंडी को मैदान में उतारा, जबकि कांग्रेस ने फिर हारी हुई फूलो देवी नेताम को ही टिकट दिया। इस बार भी फूलो देवी नेताम हार गई और हार का मार्जिन पैंतीस हज़ार एक सौ अट्ठावन मतों का रहा। 2019 में बीजेपी ने मोहन मंडावी को यहाँ से टिकट दिया और कांग्रेस ने इस बार अपना प्रत्याशी बदलते हुए वीरेश ठाकुर को मैदान में उतारा। ये मुकाबला काफ़ी नज़दीकी रहा, लेकिन फिर भी ये सीट भाजपा के खाते में ही गई और यहाँ से मोहन मंडावी 6,914 मतों से जीते। बात अगर पांचवी सीट रायगढ़ की करें तो ये सीट भी 2004 से 2019 तक भाजपा के ही पास है। 2004 में इस लोकसभा सीट से बीजेपी के विष्णुदेव साय और कांग्रेस के राम पुकार सिंह मैदान में थे और ये मुकाबला विष्णुदेव साय ने चौहत्तर हज़ार दो सौ तिरपन मतों से जीता। एक बार फिर 2009 में बीजेपी ने विष्णुदेव साय को टिकट दिया और कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी बदलते हुए हृदय राम राठिया को टिकट दिया। इस बार भी विष्णुदेव साय पचपन हज़ार आठ सौ अड़तालीस मतों से जीते। साल 2014 की बात करें तो यहाँ पर विष्णुदेव साय और कांग्रेस की आरती सिंह के बीच मुकाबला हुआ। इस चुनाव को भी विष्णुदेव साय ही जीते और जीत का मार्जिन बढ़कर दो लाख सोलह हजार सात सौ पचास तक जा पहुंचा। 2019 में बीजेपी ने रायगढ़ लोकसभा से गोमती साय को मैदान में उतारा और कांग्रेस के लालजीत राठिया उनके सामने थे। इस चुनाव में भी भाजपा की गोमती राठिया ने लालजीत राठिया को छियासठ हजार सत्ताईस मतों से मात दी। भाजपा की सीटों में एक और सीट है सरगुजा। सरगुजा भी 2004 से 2019 तक भाजपा के ही पास रही है।
2004 में इस सीट पर नंद कुमार साय और कांग्रेस के खेल साय सिंह के बीच मुकाबला हुआ। इस चुनाव में बीजेपी के प्रत्याशी नंद कुमार साय को जीत मिली। उन्होंने कांग्रेस के खेल साय सिंह को एक लाख तीन हज़ार चार सौ बावन मतों से हराया। 2009 में बीजेपी से मुरारी लाल सिंह यहाँ पर खड़े हुए, जबकि उनके सामने कांग्रेस के भानु प्रताप सिंह थे। ये चुनाव भी भाजपा के मुरारी लाल सिंह ने ही जीता और जीत का अंतर रहा एक लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ अड़तालीस। इसके बाद आया साल 2014। इस बार यहाँ से भाजपा के कमलभान सिंह मरावी मैदान में थे और दूसरी तरफ़ थे कांग्रेस के रामदेव राम। इस चुनाव को भी कमलभान सिंह ने जीता और जीत का अंतर रहा एक लाख सैतालीस हज़ार दो सौ छत्तीस। वहीं अगर साल 2019 की बात करें तो रेणुका सिंह यहाँ पर मैदान में थी और कांग्रेस से एक बार फिर खेल साय सिंह मैदान में थे, लेकिन ये मुकाबला भी भाजपा ने ही जीता और रेणुका सिंह ने खेल साय सिंह को एक लाख सत्तावन हज़ार आठ सौ सतहत्तर मतों से हराया। कुल मिलाकर देखा जाए तो ये छह लोकसभा सीट ऐसी हैं जो 2004 के बाद भाजपा कभी नहीं आ रही है और इस बार भी यहाँ पर मुकाबला कड़ा होने जा रहा है। अब देखना ये होगा कि 11 सीटों में से महज दो सीट जीतने वाली कांग्रेस इस बार Chhattisgarh में कितनी सीटें लेकर आती है। इस बारे में आप भी अपनी राय ज़रूर कमेंट करिएगा। धन्यवाद।